नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों वीडियो में बात करेंगे टमाटो की एक ऐसी वैरायटी के बारे में जो 2021 में ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बिग हार्ट पर सबसे ज़्यादा सर्च किया जाने वाला टमाटर का बीज है। दोस्तों इस वैरायटी का नाम है Saaho tomato 23251। क्या है इस वैरायटी की खासियत, क्या इसको आपको लगाना चाहिए, अगर लगाना है तो कब और कैसे लगाना है, या फिर इसका बीज आपको कैसे मिलेगा, इन सभी बातों को जानेंगे पूरे विस्तार से। वीडियो को लास्ट तक देखना जिससे आप इस वैरायटी को अच्छे से जान सकें। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों Saaho tomato 23251 टमाटर का बीज स्विट्जरलैंड की प्राइवेट लिमिटेड कंपनी सिंजेंटा का प्रोडक्ट है। दोस्तों यकीनन सिंजेंटा कंपनी के बीज काफ़ी महंगे होते हैं, लेकिन वही महंगाई के साथ साथ इसमें कुछ अच्छाइयाँ भी होती हैं जिसमें अच्छी पैदावार, रोगों से लड़ने के प्रति संवेदनशीलता। दोस्तों साहो टमाटर अपने भरपूर उत्पादन, यूनिफॉर्म फ्रूट क्वालिटी की वजह से किसानों के बीच में अपनी एक अच्छी जगह बना चुका है। जहां अभी तक हिम सोना, हिम शिखर, Abhilash tomato किसानों के फेवरेट बीज थे, वहीं अब Saaho tomato ने भी अपने अच्छे उत्पादन की वजह से किसानों के बीच विशेष स्थान बना चुका है। तो दोस्तों ये थी इसकी कुछ बेसिक जानकारियाँ। अब बात करते हैं वैरायटी के बारे में विस्तार से। अगर टमाटर की इस वैरायटी के फल के बारे में बात करें तो इसके फल गोल, थोड़े चपटे व एक समान आकार के होते हैं। पकने पर सामान लाल रंग का एक साइज का टमाटर होता है। इसके फलों का वजन लगभग 90 से 100 ग्राम तक हो जाता है। इसके फलों का छिलका मध्यम मोटा होता है, जिससे मार्केट के लंबे निर्यात के लिए इसके फल सुटेबल होते हैं। कई दिनों तक आसानी से इसको रूम टेम्परेचर पर रखा जा सकता है। अगर देखें इसके पौधे को तो इसके पौधे लंबे आकार के, कम पत्तों वाले व मध्यम छछड़ाव वाले होते हैं। इसके फल गुच्छों में लगते हैं और सभी फल लगभग एक समान के होते हैं। साथ में इसके फल चमकदार व आकर्षक दिखते हैं, जिससे लोग इसे मार्केट में पसंद करते हैं और इसको बेचने में आसानी होती है। टमाटर की इस वैरायटी की सबसे अच्छी बात यह है कि मौसम का तापमान बढ़ने पर भी फलों की संख्या में कमी देखने को नहीं मिलती है, जिससे हमें अच्छा से अच्छा उत्पादन मिल सकता है। इसके साथ साथ यह वैरायटी TYLCV और Bacterial Blight जैसे रोगों से बचने में पूर्णतः सक्षम है। अगर देखें इस वैरायटी के बुआई के समय के बारे में तो यह कुछ राज्यों में तीनों मौसम में लगाया जा सकता है। बारिश के मौसम के लिए इसकी नर्सरी जून व महीने में डाली जा सकती है। वहीं सर्दी के मौसम के लिए इसकी नर्सरी सितंबर व अक्टूबर महीने में डाली जा सकती है। अगर वहीं गर्मियों के मौसम के लिए बात करें तो इसकी नर्सरी 15 दिसंबर से 15 फरवरी तक आप डाल सकते हैं। नर्सरी डालने के 25 से 30 दिनों के बाद इसकी नर्सरी लगाने की अवस्था में आ जाती है।
और वहीं लगाने से 55 से 60 दिनों में इसका पहला उत्पादन मिलना स्टार्ट हो जाता है। अगर बात करें आप इसको किन किन राज्यों में लगा सकते हैं तो कंपनी द्वारा दी गई गाइडलाइंस के अनुसार आप इसे कुछ ही राज्यों में लगा सकते हैं, जिसमें आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु राज्य शामिल हैं। लेकिन वहीं कुछ किसान इसको दूसरे स्टेट में अच्छे से सफलतापूर्वक उगा रहे हैं। वैसे मुझे तो इस वैरायटी का उत्पादन और इसकी फ्रूट क्वालिटी बहुत अच्छी लगी। अगर आप इस वैरायटी को लगाना चाहते हैं तो पहले आप थोड़े से पैमाने में लगाकर ट्राई कीजिए। अगर आपको अच्छा उत्पादन मिल रहा है तो आप उसके बाद बड़े पैमाने में इसकी खेती कर सकते हैं। दोस्तों, अगर इसके बीज की बात करें तो इसका 10 ग्राम बीज मार्केट में लगभग नौ सौ पचास रुपये से नौ सौ सत्तर रुपये के आसपास मार्केट में उपलब्ध है। तो दोस्तों, टमाटो की साहो वैरायटी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर लिखिए। और यदि आपका कोई मुझसे प्रश्न या सुझाव है तो इसके लिए आप Description बॉक्स में दिए गए लिंक से जाकर हमारे कृषि चर्चा ग्रुप को ज्वाइन कर अपना प्रश्न या सुझाव हमारे साथ साझा कर सकते हैं। वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई तो वीडियो कर दीजिएगा लाइक, और ऐसे ही नॉलेजफुल इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे channel Mr Hind farming channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।